नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है और पेश है इस वक्त राजस्थान और श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की बड़ी खबरें। राजस्थान के विभिन्न शहरों में लोगों की समस्याओं का समाधान शुरू करने के लिए प्रशासन शहरों के संग अभियान चलाया जाएगा। नगरीय विकास एवं स्वायत्त शासन मंत्री शांति धारीवाल ने बताया कि प्रशासन शहरों के संग अभियान के दौरान पात्र भूखंडधारियों को पट्टे भी दिए जाएंगे। मंत्री धारीवाल ने सात दिवसीय कोटा प्रवास के दौरान जनसुनवाई भी की और आम लोगों से रूबरू हुए। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान की 10वीं व 12वीं की परीक्षा देने वाले 22 लाख से अधिक विद्यार्थी अगले साल नई पुस्तकों और नया सिलेबस पढ़ने को मिलेगा। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड 2021-22 से सभी कक्षाओं के लिए एनसीईआरटी पाठ्यक्रम लागू करने जा रहा है। गौरतलब है कि इस साल सरकारी और गैर सरकारी स्कूलों में कक्षा छठी से नौवीं और ग्यारहवीं के विद्यार्थियों को एनसीईआरटी का पाठ्यक्रम शुरू किया जा चुका है। कक्षा एक से पांचवीं के पाठ्यक्रम में बदलाव नहीं हुआ है और अब नए सत्र में 10वीं और 12वीं की कक्षाओं के विद्यार्थी भी एनसीईआरटी का कोर्स पढ़ सकेंगे। सिलेबस में बदलाव को लेकर बोर्ड की तैयारियां पूरी हो चुकी है। इस बार गार्गी और बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार की राशि बालिका शिक्षा फाउंडेशन जयपुर सीधे छात्राओं के बैंक खाते में जमा करवाएगा। बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से राजस्थान शिक्षा विभाग में बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार 2020-21 की प्रथम और द्वितीय किश्त के लिए आवेदन मांगे गए हैं। इसके लिए छात्राएं स्वयं शाला दर्पण पोर्टल पर बालिका शिक्षा फाउंडेशन मॉडल पर आवेदन कर सकेंगी। गौरतलब है कि माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान की कक्षा 10वीं और 12वीं में पिचहत्तर फीसदी से अधिक अंक प्राप्त करने वाली बालिकाएं इन प्रोत्साहन पुरस्कारों के लिए आवेदन कर सकती हैं। जयपुर रक्षा संस्थान वन विभाग Rajasthan wild life trust of India और आइका की ओर से मंगलवार 26 जनवरी को रिपब्लिक दिवस के मौके पर छप्पन कबूतरों को आजाद किया गया। ये सभी कबूतर मकर संक्रांति के समय ग्लास कोटेड मांझे में घायल हुए और इसके अलावा संस्थान ने 22 जनवरी से अब तक मांझे से घायल होकर स्वस्थ हुए दो मोरनी, एक मोर, एक तितर, एक ग्रेटर कुकल, एक इंडियन रोबिन, चार चील, दो बान आउल, दो टिटहरी, एक व्हाइट ब्रेस्टेड वाटर हेन को भी प्राकृतिक आवास पर रिलीज किया। कोरोना वैक्सीन महामारी से सुरक्षा के साथ ही वैश्विक वर्चस्व का हथियार भी बन गया है। भारत इस मोर्चे पर अन्य देशों से आगे निकल गया है और दूसरी ओर चीन अपने टीके बेचने के लिए जी तोड़ जत्न कर रहा है, लेकिन वैक्सीन पर अविश्वास बड़ी चुनौती है। पिछले दिनों टीकाकरण शुरू करने वाले भारत पड़ोसियों के लिए भी उत्पादन कर रहा है। इसे भारत की कूटनीतिक जीत के रूप में देखा जा रहा है। पिछले बुधवार से भारत सरकार ने बांग्लादेश, नेपाल, भूटान और मालदीव को मुफ्त टीके भेजे हैं, जबकि मॉरिशस, म्यांमार और सेशेल्स को 32 लाख टीके भेजने की तैयारी है। इसके बाद श्रीलंका और अफगानिस्तान को टीके भेजे जाएंगे।
राजस्थान विधानसभा में उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौर ने नागौर के परबतसर में महिला के साथ सामूहिक बलात्कार पर गहरा रोष जताया है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के शासन में बेखौफ अपराधियों ने कानून व्यवस्था को ताक पर रखकर बहन बेटियों के साथ हैवानियत की सारे हदें पार कर दी हैं। मामले में अब तक सभी आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं होना मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के लिए जंगल राज का जीता जागता प्रमाण है। जयपुर, देश के उत्तरी भाग में चल रही शीतलहर का असर राजस्थान में भी देखने को मिल रहा है। गलन और सर्दी बढ़ गई है। राजधानी जयपुर सहित अधिकांश शहरों का न्यूनतम तापमान 8 डिग्री सेल्सियस से कम रिकॉर्ड किया गया। भीलवाड़ा, चूरू, पिलानी, सीकर, चित्तौड़गढ़, अजमेर सहित कई शहर शीतलहर की चपेट में हैं। माउंट आबू लगातार दूसरे दिन माइनस में रहा। माउंट आबू का न्यूनतम तापमान माइनस चार पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। राजधानी जयपुर में भी सर्दी का दौर लगातार जारी है। दिन में भी ठंडी हवाओं के कारण कंपकपी छूटती रही। ग्रामीण क्षेत्रों में सर्दी का प्रकोप देखने को मिल रहा है और वहीं प्रदेश के कई शहर कोहरे की चपेट में हैं। बीकानेर, श्रीगंगानगर, बारां, बूंदी, अलवर सहित कई शहरों में सुबह घना कोहरा देखने को मिला, जिससे दृश्यता बेहद कम हो गई। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने राजस्थान में कोविड टीकाकरण मैनेजमेंट की तारीफ की है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने मीडिया की ओर से पूछे गए प्रश्न का जवाब देते हुए कहा कि राजस्थान में लॉकडाउन के समय पब्लिक और विभिन्न संस्थाओं ने साथ दिया। कोरोना का मैनेजमेंट भी अच्छा हुआ और वैक्सीनेशन के लिए WHO कहता है तो अच्छी बात है। देश में तमाम पैरामीटर्स पर राजस्थान खरा उतरा है। राजस्थान की उदयपुर में पुलिस ने गुमशुदा मोबाइल रिकवरी को लेकर चलाए गए अभियान में बड़ी कामयाबी हासिल की है। साइबर सेल ने बीते दो तीन वर्षों में गुम हुए तीन सौ उन्यासी मोबाइल फोन बरामद किए हैं। मोबाइल बरामद करने के बाद पुलिस ने उनके मालिकों के बारे में जानकारी जुटाकर उन्हें बुलाकर उनके मोबाइल सुपुर्द किए हैं। बरामद किए गए मोबाइल फोन की कीमत लगभग 60 लाख बताई जा रही है। उदयपुर में पहली बार गुमशुदा मोबाइल को लेकर पुलिस की इतनी बड़ी कार्रवाई देखी गई है। कृषि कानून वापस लेने व एमएनपी पर कानून बनाने की मांग को लेकर मंगलवार को मलारना डूंगर से सवाई माधोपुर शहर राजबाग तक विरोध स्वरूप ट्रैक्टर रैली निकाली। 20 किलोमीटर लंबी रैली में उद्योग मंत्री परसादी लाल मीणा व सवाई माधोपुर विधायक दनीश अबरार भी साथ थे। रैली के दौरान पुलिस जाब्ता तैनात रहा। और अब खबरें श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर पुलिस अधीक्षक कार्यालय में गणतंत्र दिवस मनाया गया। पुलिस अधीक्षक राजन दुष्यंत ने ध्वजारोहण करके पुलिस अधिकारियों को मिठाई खिलाकर गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं दी। इस अवसर पर पुलिस उप अधीक्षक अरविंद बेरड़, महिला अपराध अन्वेषण सेल के डीएसपी नरेंद्र पूनिया, एसआर सेल के प्रभारी गणेश कुमार सहित अन्य अधिकारी उपस्थित थे। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर जवाहर नगर सेक्टर नंबर दो में स्थित डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पार्क में श्री योग वेदांत सेवा समिति की ओर से माता पितृ पूजन कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस अवसर पर बच्चों ने माता पिता को विधिवत तिलक लगाकर भारतीय संस्कृति के अनुरूप पैरों में माथा टेक प्रणाम करते हुए परिक्रमा करके माता पिता एवं दादा दादी नाना नानी की आरती की।
हनुमानगढ़ जिले में बहत्तरवां गणतंत्र दिवस मंगलवार को समारोह पूर्वक मनाया गया। जिला स्तरीय समारोह जंक्शन स्थित राजीव गांधी स्टेडियम में आयोजित हुआ, जिसमें मुख्य अतिथि जिला कलेक्टर श्री जाकिर हुसैन ने सुबह नौ पंद्रह पर ध्वजारोहण किया। इसके बाद राष्ट्रगान का आयोजन और तत्पश्चात मुख्य अतिथि ने परेड का निरीक्षण किया। Rajasthan police third RAC home guard शारीरिक शिक्षकों की ड्यूटी ने परेड का भव्य प्रदर्शन किया। जिला कलेक्टर ने परेड को सलामी दी। परेड के तुरंत बाद जिला पुलिस लाइन घुड़साल इंचार्ज श्री मांगीलाल भारी और पुलिस कांस्टेबल ड्राइवर रामस्वरूप विश्नोई के बेटे श्री कुलदीप विश्नोई ने टेंट पेंकिंग व सलामी के जरिए घुड़सवारी का रोमांचक प्रदर्शन किया। मुख्य अतिथि जिला कलेक्टर जाकिर हुसैन, एएसपी श्रीमती प्रीति जैन, नगर परिषद चेयरमैन गणेश राज बंसल इत्यादि ने गुब्बारे छोड़कर सांस्कृतिक कार्यक्रम भी हुआ। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय के पुराने आबादी में रहने वाले एक व्यक्ति को पंजाब की एक महिला व उसके साथियों ने सोशल मीडिया पर गाली दी और झूठा मुकदमा दर्ज करवाने की धमकी देकर ब्लैकमेल करने का प्रयास किया। पुलिस के अनुसार अमित कुमार की रिपोर्ट पर रितु कुमारी भंवरलाल आशीष के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। पीड़ित ने आरोप लगाया है कि आरोपियों ने व्हाट्सएप व फेसबुक पर उसे गालियां दी। हनुमानगढ़ टाउन पुलिस थाना क्षेत्र में वाहन चोरी की वारदातें लगातार जारी है। पुलिस वाहन चोरों को पकड़ने में नाकाम साबित हो रही है एवं पुलिस ने नई आबादी निवासी अभिषेक अरोड़ा ने रिपोर्ट दी कि उसकी बाइक अज्ञात व्यक्ति चोरी करके ले गए। पुलिस घटनास्थल के आसपास सीसीटीवी कैमरे की फुटेज खंगाल कर चोरों के बारे में सुराग लगाने का प्रयास कर रही है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।